मुख्य मंत्री जैराम ठाकुर ने सोमवार को शिमला में आयोजित स्वरणेम हिमाचल समारोखो और स्वरणेम हिमाचल रथ यात्रा की तयारी से संबंधित उचिस्तरिय स्मिती की समेक्षा बैठक की अध्यक्षता की इस अफसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि स्वरणिम हिमाचल समारोखो का आयोजन वर्ष भर धूमधाम से किया जाएगा जो प्रदेश के पिछले 50 वर्षों की शांदार विकास यात्रा को प्रदर्शित करेगा मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर ने सोंवार को शिमला में आयोजित स्वरणिम हिमाचल समारोखो और स्वरणिम हिमाचल रत यात्रा की तयारियों से संबंधित उचस्तरियस्मिती की समिक्षा बैठक की अध्यक्षता की जैराम ठाकु ने कहा कि इस पूरे आयोजन को दो भागों में विभाजित किया गया है पहले कारिक्रम में स्वरणिम हीमाचल रत्यात्रा होगी जो इस वर्ष 15 अप्रेल से आरंभ होगी और 51 दिनों तक चलेगी दूसरे कारिक्रम के अंतरगत स्वरणिम हीमाचल उत्सव मनाया जाएगा जिसके अंतरगत वर्ष भर प्रदेश के विभिन भागों में कई विभागों द्वारा 51 कारिक्रम आयोजित किये जाएंगे उन्होंने कहा कि राजे के गौरवशाली इतिहास के बारे में युवाओं को शिक्षित करने पर विशेश ध्यान दिया जाएंगे शिक्षा विभाग को इस दिशा में विशेश प्रयास करने चाहिए ताकि युवापीड़ी प्रदेश के समरिध इतिहास और अतीत पर गर्व कर सके मुख्यमंत्री ने कहा कि इस पूरे आयोजन का लिखित प्रमान सुनिश्चित किया जाना चाहिए ताकि आने वाली पीडियों के लिए ये सबसे महतोपून दस्तावेज बन जाए उन्होंने कहा कि राजसरकार के संदेश को जन जन तक पहुंचाने के लिए स्थाने कलाकारों की भागीदारी सुनिश्चित की जानी चाहिए गेर सरकारी संगठनों, महिला मंडलों, युवक मंडलों और पंचायती राज संस्थाओं के प्रतिनिध्यों को समिलित कर मीडिया का प्रभावी उप्योग सुनिश्चित किया जाना चाहिए जैराम ठाकु ने कहा कि स्वर्णिम हिमाचल रथियात्रा प्रतियक हिमाचली के साथ संपर्ख स्थापित करने का एक व्यापक माध्यम होना चाहिए उन्होंने कहा कि रथ यात्रा के माध्यम से ये संदेश स्पष्ट होना चाहिए कि राज्य के विकास और प्रगती में प्रतियेक प्रदेश वासी ने अपना योगदान दिया है प्रदेश की इस विकास यात्रा में प्रतियक किसान, इंजिनियर, सैनिक, शिक्षक, चिकित्सक और आम जनता ने योगदान दिया है उन्होंने कहा कि इस कारिक्रम को रस्मी तोर पर नामान कर इसे राज्य के प्रतियक व्यक्ति के साथ संपर्क की भावना से मनाया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि विभिनक्षेत्रों में विशेश उपलब्धियां हासिल करने वाले राज्य के लोगों को सम्मानित करने के लिए एक विशेश कारिक्रम आयोजित किया जाना चाहिए जैराम ठाकु ने कहा कि राजिस्तरिय उपलब्धियों और जिलास्तर के आंकलों को दर्शाती अलग-अलग पुस्तिकाएं तयार की जानी चाहिए उन्होंने कहा कि महत्वपून स्थानों पर पिछले 50 वर्शों की उपलब्धियों को प्रदर्शित करते होल्डिंग स्थापित किये जाने चाहिए परियाप्त प्रचार सामगरी तयार कर प्रदेश की लोगों को उपलब्ध करवाई जानी चाहिए क्या है स्टेट लेवल के मेजर इवेंट्स हमारे 51 का ही नवर करना चाहिए सबसे ज्यादा हमारा फोकस होना चाहिए जो नई जेनरेशन है लेकिन जो हमारी नई जेनरेशन है जो अभी स्कूलों में है जो कॉलिज में पढ़ रही है उनके इसमें ये पचास साल का इतिहास उनके ध्यान में आना चाहिए उनके बीच में जाना चाहिए उनको ये जानना चाहिए इसलिए स्कूल, कॉलिज और जूनिवर्स्टी इसमें हमको कारेकरम करने का एक स्चडूल देना चाहिए बना करके आदमी के साथ कॉंटेक्ट करने का उनके बीच में संदेश पहुंचाने का एक माधिम होगा एक जरिया होगा और इसके माधिम से हमारा हर संदेश ऐसा जाना चाहिए, वो संदेश ये जाना चाहिए कि ये हिमाचल पचास वर्ष की इस यात्रा में आप सब के परिश्रम की बज़ा से इस मुकाम पर पहुंचा है आपका उसमें कॉंटर्बुफिन है, आपका उसमें सयोग है, आपका उसमें योगदान है ये संदेश जो हर तरह से किस परकार से गीत के माधिम से, ये हमारा लिट्रेचर जो बंच्छाप रहे हम उसके माधिम से ये संदेश हमारा अपनी बातचीत में, लोगों के बीच में, महाशन में और सारी चीदों में इस पर कासे जाना चाहिए। ये बहुत आवश्चे के दिखना।